और जैसे कि आप अभी देख पा रहे हो, मैंने अभी cash जो है वो withdrawal कर लिया है बिना ATM card के, और ये रहा मेरा cash जो कि मैंने अभी withdrawal किया है बिना ATM card के। जी नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Techno Paaji यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर हम कहीं बाहर गए हैं और हमारे पास अभी ATM card नहीं है और मेरा pnb का अकाउंट है, तो मैं कैसे pnb के ATM में जाके ATM card के बिना ही cash जो है वो withdrawal कर सकता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हमें PNB one की ऐप जो है वो ओपन कर लेनी है। इसके बाद हमें चार डिजिट का एम पिन जो है वो दर्ज कर देना है। तो जैसे आप एम पिन जो है वो दर्ज करोगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा, जहां पे आपको मल्टीपल्स ऑप्शन जो है वो शो हो रहे होंगे। आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है और वहां पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा Debit Card, आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप Debit Card पे क्लिक करोगे तो अभी आपको मल्टीपल्स ऑप्शन जो है वो शो हो रहे होंगे, जैसे कि apply for new debit card, virtual debit card, और उसमें थर्ड जो ऑप्शन है cardless cash withdrawal, हमें उस पर क्लिक करना है। तो जैसे आप cardless cash withdrawal पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, डेबिट अकाउंट और डेबिट अमाउंट। आपको किस अकाउंट में से जो है वो cash withdrawal करने हैं, वहां पे आपको फर्स्ट ऑप्शन में आपको अपना अकाउंट नंबर जो है वो सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं अपना जो है वो फर्स्ट ऑप्शन में से अपना अकाउंट नंबर जो है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब जैसे आप अपना अकाउंट नंबर सिलेक्ट करोगे तो उसके नीचे आपको अपना अवेलेबल बैलेंस कितना है वो आपको शो हो रहा होगा, और उसके नीचे एक और चीज़ लिखी गई है अवेलेबल लिमिट टेन थाउजेंड, मतलब आप इसका उपयोग करके आप एक दिन में ज़्यादातर दस हज़ार रुपये मैक्सिमम जो है वो withdrawal कर सकते हो। इसके बाद नीचे हम डेबिट अमाउंट में अपना जितना भी अमाउंट जो है हमें निकालना है, हमें withdrawal करना है, वो हम अमाउंट जो है वो यहाँ पे दर्ज कर देंगे। तो जैसे ही आप अमाउंट दर्ज करने जाओगे तो अभी नीचे लाल रंग से कुछ लाइंस लिखी गई हैं, जैसे कि minimum amount is one thousand and maximum amount is ten thousand, amount should be in multiplication of hundred. मतलब आप मिनिमम आपको एक हजार रुपये तो withdrawal करने ही होंगे और मैक्सिमम आप एक दिन में दस हजार रुपये जो है वो withdrawal कर सकते हो। और जो अमाउंट जो आप यहाँ पे डालोगे वो सौ के मल्टीप्लिकेशन में होना चाहिए, जैसे कि सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, वैसे आप कोई भी अमाउंट जो है वो डाल सकते हो, बट कम से कम आपको एक हजार रुपये जो है वो withdrawal करने हैं। सो मैं यहाँ पे अभी एक हजार रुपये ही आपको withdrawal करके दिखाने वाला हूँ, इसलिए मैं सिंपली यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो इंसर्ट कर दूंगा और नीचे मैं अभी कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर दूंगा।
सो, जैसे मैं कंटिन्यू बटन पे क्लिक करूंगा तो अभी मेरे सामने कुछ इस प्रकार का पेज जो है वो ओपन हो गया है, जिसमें नीचे एक और सेक्शन जो है वो ऐड कर दिया गया है, सेट टेम्पररी पिन और टिपिन। अब ये टेम्पररी पिन और टिपिन का मतलब क्या है, इसमें नीचे नोट में लिखा गया है this is temporary four digit pin for cashless cash withdrawal to be use along with the reference number at the PNB ATM valid for two hours. इसका मतलब ये है अभी आपको यहाँ पे जो है वो आपको पिन जो है वो सेट करना है। ये जो पिन है ये आपको याद रखना है। इसके बाद आपको एक रेफरेंस नंबर भी दिया जाएगा, वो रेफरेंस नंबर और ये पिन के माध्यम से आप ATM में जाके जो है वो अमाउंट जो है वो withdrawal कर सकते हो। और जब आप ये पिन सेट करोगे और आपको रेफरेंस नंबर मिलेगा तो ये जो रेफरेंस नंबर है वो आपको दो घंटे के लिए वैलिड होगा। मतलब आप दो घंटे के अंदर अंदर ATM में जाके ये cash जो है वो withdrawal कर सकते हो। तो चलिए अब मैं यहाँ पे अपना टेम्पररी पिन जो है वो डाल देता हूँ। याद रहे ये जो पिन है ये आपको याद रखना है और ये आपको वन टाइम ही यूज करना है जब आप ATM में withdrawal करने जाओगे तब। सो, मैंने यहाँ पे अभी अपना पिन जो है वो सेट कर दिया है। इसके बाद हम सिंपली कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देंगे। सो, जैसे आप कंटिन्यू बटन पे क्लिक करोगे तो अभी आपको पूछेगा एंटर टी पिन, तो आपको यहाँ पे अपना कंफर्मेशन पिन जो है वो डाल देना है। याद रहे ये जो पिन है ये आपका जो मेन पिन जो है, जो कि आप ट्रांजैक्शन के टाइम पे जो यूज करते हो वो पिन आपको यहाँ पे डालना होगा, ना कि आपको अपना टेम्पररी पिन डालना होगा। सो मैं यहाँ पे अपना जो मेन टी पिन जो है वो अभी इंसर्ट कर देता हूँ। इसके बाद सिंपली हम कंफर्म बटन पे जो है वो क्लिक कर देंगे। तो जैसे मैं कंफर्म बटन पे क्लिक करूंगा तो मुझे अभी मेरे मोबाइल पे एक ओटीपी सेंड होगा, वो सेम ओटीपी जो है वो मुझे यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। सो मैं अभी मेरा ओटीपी यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूँ। इसके बाद हम सिंपली कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। सो जैसे हम कंफर्म बटन पे क्लिक करेंगे तो अभी हमारे सामने सक्सेस का कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो गया है, जहां पे लिखा है your request for cardless cash withdrawal has been submitted successfully, your transaction reference ID is this. मतलब ये जो रेफरेंस आईडी आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है, ये रेफरेंस आईडी लेके आपको जो है वो ATM में जाना है और वहां से आप ये जो अमाउंट जो है एक हजार रुपए वो आप withdrawal कर सकते हो। तो चलिए अब हम चलते हैं ATM पे और देखते हैं कैसे हम ये रेफरेंस आईडी डाल के और अपना टेम्पररी पिन डाल के cash जो है वो withdrawal कर सकते हैं बिना ATM card के। सो, अब हम जो है वो ATM जो है पहुंच गए हैं और यहाँ पे आप जैसे कि देख पा रहे हो आपको सिंपली फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा होगा cardless ट्रांजैक्शन, तो आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। सो, जैसे आप cardless ट्रांजैक्शन पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पे दो ऑप्शंस दिख रहे हैं, cardless WDL और आईटीएम। आपको cardless WDL पे क्लिक कर देना है।
तो जैसे आप cardless WDL पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पे बोल रहा है please enter 12 digit reference number. तो जो रेफरेंस नंबर आपने क्रिएट किया था वो सेम रेफरेंस नंबर जो है वो आपको यहाँ पे इंसर्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे अभी अपना जो है रेफरेंस नंबर जो है वो इंसर्ट कर देता हूँ। याद रहे ये जो प्रोसेस है ये आपको फटाफट करना होगा ताकि आपका टाइम आउट ना हो जाए। यदि आपका इन बिटवीन टाइम आउट हो जाता है तो आपको फिर से ये सेम प्रोसेस जो है वो फॉलो करना है। सो मैं यहाँ पे अभी फटाफट अपना रेफरेंस नंबर जो है वो डाल देता हूँ। इसके बाद आपको सिंपली प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो अभी नेक्स्ट विंडो में आपको यहाँ पे बोल रहा है please enter 4 digit T pin, जो कि आपने टेम्पररी पिन यहाँ पे रखा था वो आपको सेम पिन जो है वो आपको यहाँ पे दर्ज कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। So do you want a receipt for this transaction, अगर आपको रिसीप्ट चाहिए आपको यहाँ पे येस पे टिक कर देना है, यदि आपको नहीं चाहिए तो आप नो पे टिक कर सकते हो। सो मैं यहाँ पे अभी येस पे क्लिक कर दूंगा। तो जैसे आप अभी येस पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पे शो हो रहा है your transaction is under process, please wait. तो अभी आपको 2-3 सेकंड का यहाँ पे वेट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना cash जो है वो यहाँ पर कलेक्ट कर लेना है। और जैसे कि आप अभी देख पा रहे हो मैंने अभी cash जो है वो withdrawal कर लिया है बिना ATM card के, और ये रहा मेरा cash जो कि मैंने अभी withdrawal किया है बिना ATM card के। वैसे ही यहाँ से आपको अपनी रिसिप्ट जो है वो ले लेनी है। सो कुछ इस प्रकार जो है वो आप बिना ATM card के ATM में जाके cash जो है वो withdrawal कर सकते हो। सो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो में सभी जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।